दिवाली के शोव अफसर पर जहां संभी लोग घरों में खुश्या मना रहे थी उसी बीज उत्राखन में एक दर्द नाखाच्छा हो गया उत्रकाशी में यमनूत्री नैशनल हाईवे पर टनर में भुसकलन होने से करीब 40 मज़दूर यहां फस गए करीब 12 घंटे का समय बीग चुका है और NDRF और SDRF की टीमों का rescue operation अभी भी जारी है अभी तक की प्रसंच से थी यह है कि हमारी कलन से संपर्क सापित हो गया था जो अंदर मज़दूर फसे हैं यहां पर एक pipeline है उसके तुरू हमने वाके टोके से इनको संपर्क करने कोईश की तो हमें यह पता चला कि जो मलबा जो patch है मलबे का वो लगबग 60 मीटर का है उसमें से जैसी हम मलबा हटा रहे हैं तो उपर से मलबा अभी भी गिर रहा है तो धीरे धीरे हम आगे बढ़ रहे हैं हमने लगबग अभी तक 15-20 मीटर एक्स्टिट कर लिया है और अभी 30-35 मीटर आगी जाना वाकी देखे वैसे सभी लोग सुरक्षे थे हमारे इनसे बात हो गई है हमने इनको ड्रायर आशन के पैकेट्स भी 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 जा रहा है ये कितना समय लएगा ये तो कहना थोड़ा डिफिकल्ट होगा टेक्निकल टीम जाता बता पाएगी लेकिन इतना है कि इसमें आभी समय लगने देखे जो मलबा जैसे हम हटा रहे हैं तो उपर जो मलबा फसा वा है वो नीचे गिर रहा है जिसका रहना हम आगे नहीं जा पा रहे हैं तो हम क्या कर रहे हैं साइडवे बनाके उपर सॉलिडिफाई कर रहे हैं उसको ताकि मैं थोड़ा पैस मिल जा जिससे हम आगे जा र है वहां पर कारेज्ट यूजरों से हो रहा है सर काफी लोग मीनत कर रहे हैं Megen पर जो ही कल से कर रहे हिए यहां पर पोरी सwee của år पर और अब अंदर गया था तो मैं वहां पर देखा तो वहां से हम लोग बात कर रहे थे तो वह लोग कह रहे हैं कि उनकी आवाजे हम तक पहुंची वो कह रहे हैं कि आप जो खादी सामगरी आप भेज रहे थे उसे ना भेजें अब हवा भेजें यहाँ पर इतनी ज़्यादा गर्मी हो गई है कि हम लोगों को जो है बहुत जादा गरम हो गया है और उसके बाद उन्हों ने यह भी कहा है कि हमारी स समय लगता है भगवान चाहें वो सारे लोग सुरक्षीत हैं यही हम लोग सुब कामनाई करते हैं यह सबसे पहले कल तक हम बिलकुल माईस हो गए थे क्योंकि कोई संपर्गी नहीं हो पा रहा था सारे लोग घबरावी हुए थे लेकिन जब रात ठीक 11 बजे उन लोगों से संपर्ग हो पाया है तो लोग बराबर हम यहां से अवाज देए रहे हैं तो हम विलकुल हमने यहां से लिकए भी भेजा था था कि हमारे अगर आप लोगों को दहरे बना रहे हैं कि थोड़े दो-तिन गंटे में ये खुलने वाला है आप लोग दहरे बना के रखें और खाने के जो आप भेज रहे थे हम तक पहुंच रहा है और हम लोग उसे भी खा लिया है और बड़सा दिये कि हवा कब विसेज ध्यान रखा ज जाए अगर आप लोग हमें यहां पर सुरक्षी चाहते हैं तो हवा सबसे पहले हवा भीजी जाए कि सीम पुशकर धामी की ओर से रिस्ट्य ऑपरेशन पर लगादार नजर रखी जा रही है एंडियारेफ और अस्डियारेफ की टीमें मजदूरों को निकालने के प्रयास म लगी हुई है